दोस्तों नमस्कार आप सब का स्वागत है हमारी वीडियो में आज हमें एक एक अईसा टॉपिक कबर करेंगे जिसकी सब को जरूरत है यह ऐसा नहीं है कि किसी एक business person को किसी को जरूरत है सबकी सबकी है जब लोगों को आश्त कि बहुत पता नहीं है टॉपिक यह है कि आपके नाम पे कितनी सिमे है ये कैसे चेक करें और कितनी सिमे है उनको कैसे बंद करें जो आपके नाम पे अनावस्तक सिमे खुले हुई है जिनका कोई ज़रोती नहीं है उनको कैसे बंद करें और आप खुद ही चेक कर लें कि आपके नाम पे कितनी सिमे है सब्सक्राइब कर लिए जहां आपको नहीं जानकारियां मिलती है जो आपने कभी सोची भी नहीं तो चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए हिट अब बायत करते हैं हम लोग कि हमारे नाम पर कितनी समय है कैसे उनको बंद करना है कैसे चेक करना है कभी हमारे नाम पर सिम लेने जाते हैं किसी भी कंपनी के पास और हम लोग महां पर सिम एक्टिवेटर कराते हैं तो महां पर क्या होता है कि कंपनी वाला आमको बोल देता है कि आपने जो है मैक्सिमम नंबर जो सिम होई ले चुके है कितने ले सकते हैं अपने नाम पर जा कर सकते हैं कि लोग enrichment क्र लाउपिप्साइड लांच कर दीर को ढवicas आपके नाम पर जो राइस्टर सिम है जो आपके नाम पर एक्टिवेट से मैं आप उस नंबर को वहां पर फिल कर दीजिए उसके बाद एक कैप चाएगा सिंपल सा उसको फिल कर दीजिए एक ओटीपी के बाद उसको बैरिफाई कर दीजिए बैरिफाई करने के बाद जहां आप ने जो जो नंब्र खुल वा नम आप के हो जाएंगे आप लोग खुद बहां पर जाकर नमब्र को ब्लॉक कर सकते बिलॉक रिकारिए नम्ब्र करिये और बहुछ से कर दीजिए ब्लॉक आपको जो भी लगता है कि यह नंबर मेरे काम का नहीं है उसको बहुत कर दीजी आप लोग तो जैसे ही आप आप पर नंबर बंद करने का प्रोसिस करेंगे वह आपका नंबर दो वर्किंग डेज में हो जाएगा वहां से बंद याने की नंबर डेक्टिवेट हो जाएगा ल लिए आपको जाना पड़ागा अपने डाकुमेंट्स लेकर उसी कंपनी के और रेट पर आप बहां जाएए और उसको नया सिम कार्ट स्वेप करा लिजीए बैस सेम नंबर आपके नाम पर इसू हो जाएगा उम्मिद करता हूं आपको जानकर ये अच्छी लेगी जानकर अच्छी लेगी तो वीडियो को प्लीज एक बार सेर जरूर कर दीजिए और मिलतें नेक्स्ट वीडियो में